हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक और इस वीडियो में आप जान पाएंगे क्या है राज्य भाषा, राष्ट्रभाषा और राजभाषा। तो दोस्तों, इन तीनों में अंतर है। तो सबसे पहले, क्योंकि दोस्तों इसमें मैं कोई आपको प्रेजेंटेशन नहीं दे रहा, आपके सामने स्लाइड्स नहीं आएंगी, इसलिए दोस्तों आप थोड़ी गौर से सुनिएगा। देखिए दोस्तों, कोई भी भाषा को हम भाषा तब बोलते हैं जब हमारे वो विचार को प्रकट करता है किसी टोन्स के माध्यम से। अब वो सांकेतिक भी हो सकता है, कैसा भी हो सकता है, लेकिन जो सबसे ज़्यादा एक्सेप्टेबल है, जिसको हम सबसे ज़्यादा स्वीकार करते हैं, वो टोन्स का है। अगर हम कोई विचार प्रस्तुत करते हैं ध्वनियों के माध्यम से तो हम उसे भाषा नाम दे दिया करते हैं। अब दोस्तों, भाषा कोई मिलकर बनी होती है बोलियों से। अब बोली लाइक जैसे मैं अभी प्रेजेंट में हूँ रीवा क्षेत्र में, सिंगरौली में, सीधी में। तो दोस्तों मेरे को पता है सिंगरौली, सतना, सीधी और रीवा, इन चारों जगह, चारों ज़िलों में हम बघेलखंडी बोलते हैं, लेकिन उस बघेलखंडी में भी थोड़ी थोड़ी अंतर रहता है। तो ये डायलेक्ट्स होती हैं, ये बोलियाँ होती हैं। ऐसे ही ये बोली अगर और दूर जाएंगे, उमरिया जाएंगे, जबलपुर जाएंगे, देन सागर, दमोह, पन्ना जाएंगे, उधर बुंदेलखंडी को रूप लेने लगता है। कहने का मतलब ये कि जो बोली है उसका एडवांस रूप अगर आप बोलें और बड़ी क्षेत्र में, जो कि लोग आसानी से समझ जाते हैं एक दूसरे से क्या बोल रहे हैं, उसे हम विभाषा बोल देते हैं। मतलब बोली एक छोटे किसी मंडल पे बोली जाती है, छोटे क्षेत्र पे बोली जाएगी, और विभाषा है उसका विस्तृत रूप है जहाँ पे लोग उससे भी समझते हैं, उस बोली को भी आसानी से समझ जाते हैं। अब दोस्तों बहुत सारी विभाषाएँ रहती हैं, लेकिन उन विभाषा में एक ऐसी विभाषा रहेगी जो साहित्य की दृष्टि से, व्याकरण की दृष्टि से काफ़ी अच्छी रहेगी और लोग उसे काफ़ी एक्सेप्ट भी करेंगे और सबसे ज़्यादा लोगों द्वारा वो समझी जाएगी। सेम इसी तरह से दोस्तों हिंदी के कई सारे विभाषाएँ हैं। अब उन विभाषाओं में पूर्वी हिंदी, पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी कितनी सारी हैं, लेकिन जो हम प्योर हिंदी जिसे हम बोलते हैं वो भी एक विभाषा है जो कि एक्सेप्ट की गई है बहुत सारे लोगों द्वारा कि हाँ ये साहित्य के रूप से, बोलचाल के रूप से, समझने की दृष्टि से काफ़ी अच्छी है और इसे कॉमनली पूरे देश के लोग आसानी से समझ पाएंगे। यहाँ पे अगर मैं दोस्तों, अगर मैं देश बोल रहा हूँ तो यहाँ पे मैं मेजोरिटी यूज़ कर रहा हूँ कि मेजरस पीपल जो कि उसे समझते हैं। दोस्तों जो हम हिंदी जनरली अभी यूज़ करते हैं, अगर हम दूसरे विभाषा की बात करें, लाइक अगर हम बात करें कि अवधी चलिए, तो अवधी नॉर्थ ईस्ट में लोग समझने में प्रॉब्लम हो जाएगी, छत्तीसगढ़ समझने में प्रॉब्लम हो जाएगी। सेम इसी तरह से जो उसका परिष्कृत रूप रहता है, जो मानक रूप रहता है, इसे दोस्तों हम टकसाली भी बोल देते हैं, मतलब जो टाइप करने में आसानी जाए। दोस्तों आप कभी ट्राई करिएगा, जो आपकी विभाषा है या फिर बोली है आप उसे बोल तो आसानी से लेंगे, लेकिन अगर आपको कोई पढ़ने को बोले और टाइप करने को बोले तो आप थोड़ी दिक्कत जाएगी। तो इसी तरह से एडवांस रूप जो रहता है बोली का और विभाषा का, वो बन जाता है भाषा। और ये भाषा कई हो सकती है। भाषा हो सकती है बंगाली हो सकती है, द्रविडियंस हो सकती है, अंग्रेजी हो सकती है, तिब्बतियन चाइनीज हो सकती है। और लेकिन जिस तरह से हिंदी भाषा अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग विभाषाएँ रखती है, बोलियाँ रखती है, सेम इसी तरह से चाइनीज़ हो, इंग्लिश हो, ऐसी कोई भी लैंग्वेजेस अपनी एक अलग बोली विभाषा पहचान रखती हैं। तो उम्मीद है दोस्तों कि मैं आपको समझा पाया हूँ कि भाषा क्या है। अब बात करते हैं राष्ट्रभाषा के बारे में, लेकिन उससे पहले समझ लेते हैं राज्य भाषा। मैं यहाँ पे आधा जा लगा के बात कर रहा हूँ, राज्य भाषा मतलब STATE LANGUAGE। तो यहाँ पे दोस्तों क्या हो जाता है कि लाइक मैं मध्य प्रदेश में हूँ। अब मध्य प्रदेश में कितनी सारी बोलियाँ हैं, कितनी सारी विभाषाएँ हैं। यहाँ पे हम बोल सकते हैं बुंदेलखंडी, बघेलखंडी, निमाड़ी, मालवी, ब्रज भी ग्वालियर तरफ बोली जाती है। लेकिन इन सब का कॉमन मिलके विभाषा मिलके लोग हिंदी को परिष्कृत रूप मान लेते हैं और उसी को राज्य अपना समझने लगता है और उसे कॉमन कर देता है कि जितना भी लोग, अगर मान लीजिए कि मैं यहाँ पे बात करता हूँ किसी मालवा वाले इंसान से, या फिर मैं रीवा क्षेत्र का हूँ और मैं बात करता हूँ किसी ग्वालियर वाले से, तो अगर मैं बघेली में बात करूँगा तो उसे समझने में थोड़ी प्रॉब्लम जाएगी, लेकिन अगर मैं हिंदी में बात करूँगा तो वो आसानी समझ जाएगा। तो इसीलिए दोस्तों एक कॉमन Language जो हो जाती है, जो किसी स्टेट में यूज होने लगती है, उसे हम बोलते हैं राज्य भाषा। अब सेम इसी तरह से दोस्तों अगर कंट्री वाइज अपन बात करें कि अगर हम भारत में मध्य प्रदेश में हैं, हम दिल्ली में बात करें बघेलखंडी में, तो वहाँ के लोग समझने में प्रॉब्लम जाएगी उनको। तो इसीलिए दोस्तों अगर हम दिल्ली में बात करेंगे तो हम हिंदी में बात करेंगे। तो जो परिष्कृत हिंदी, टकसाली हिंदी, मानक रूप है हिंदी का, व्याकरण तौर पे शुद्ध है, वो हिंदी जो सबसे ज़्यादा एक्सेप्टेबल है, तो हम उसे राष्ट्रभाषा भी बोल सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपको पता होगा कि भारत में राष्ट्रभाषा एक्सेप्टेड नहीं है। हिंदी को माना गया था, फिर माना गया, लेकिन तमिलनाडु अभी भी इसे एक्सेप्ट नहीं करता। और अगर आप राजभाषा अधिनियम पढ़ेंगे तो का खा गा तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। अब का रीजन वो आ जाता है जहाँ पे हिंदी कॉमनली बोली जाती है, लाइक मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, बिहार, यूपी, दिल्ली ऐसे स्टेट्स। खा लैंग्वेज, खा भाषा वहाँ एक्सेप्ट की जाती है, लाइक गुजरात, महाराष्ट्र, जहाँ पे लोग हिंदी गुजराती दोनों को रिकॉग्नाइज करते हैं। और तीसरा हो जाता है जो इनके गा जो हो जाता है, इनके अलावा जितने भी हैं वो, लेकिन तमिलनाडु इसे एक्सेप्ट नहीं करता। ये उन्नीस में आया था, देन अपडेटेड होके उन्नीस सौ छिहत्तर में आया दोस्तों। तो दोस्तों अभी तक हमने बात किया कि राज्य भाषा या राष्ट्रभाषा निर्धारित करता है कि कितने लोग उसे पसंद करते हैं। कल को एक्स वाई जेड मैं बोल रहा हूँ, अगर हिंदी के जगह पे जो अपन हिंदी बोल रहे हैं, बघेलखंडी जो मैं जिस क्षेत्र में रह रहा हूँ, ये बोलने वाले लोगों की तादाद ज़्यादा हो जाती है, लोग इसे पसंद करने लगते हैं, लोग इसे लिखना भी पसंद करने लगते हैं, तो कल को पॉपुलैरिटी इसे मिल जाएगी और ये बन जाएगी राज्य भाषा of Madhya Pradesh, means state language of Madhya Pradesh. तो अब दोस्तों बात करते हैं राजभाषा। राज्य भाषा NATIONAL LANGUAGE मतलब STATE LANGUAGE, NATIONAL LANGUAGE, जिसे हम हिंदी में राज्य भाषा और राष्ट्रभाषा बोलते हैं, ये दोनों का कॉन्सेप्ट सेम है मेजरस अपन पॉपुलैरिटी के हिसाब से। अब दोस्तों जो राजभाषा है, OFFICIAL LANGUAGE है, ये यहाँ के लिए भी सेम है और कंट्री लेवल के लिए भी सेम, सेम है। कैसे? अब देखिए कि अगर हम मध्य प्रदेश हिंदी में कोई काम करता है तो यहाँ की राजभाषा हो जाएगी हिंदी। लाइक गवर्नमेंट ऑफिसेस में, न्यूज रूम्स में, या फिर कोई भी ऐसे काम जो कि जनरली हम एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, पत्राचार के लिए करते हैं, तो वो वहाँ की राजभाषा हो जाती है। सेम इसी तरह से दोस्तों अगर हम कर्नाटक की बात करें तो वहाँ पे कन्नड़ पे होता है वो सारा काम, तो वहाँ पे वहाँ की राजभाषा हो जाएगी, OFFICIAL LANGUAGE हो जाएगी कन्नड़। सेम इसी तरह से दोस्तों आपको याद हो गए एक टाइम पे सेंटर से गया था हिंदी में नवीन पटनायक के पास, उड़ीसा के जो सीएम हैं उनके पास लेटर गया, उन्होंने उड़िया में उसको जवाब दिया और बोला कि हमारे यहाँ की OFFICIAL LANGUAGE राजभाषा उड़िया है। तो दोस्तों ज़रूरी नहीं है कि जो OFFICIAL LANGUAGE स्टेट की है, राजभाषा है, वो राज्य भाषा या फिर नेशनल के लिए जो NATIONAL LANGUAGE है वही OFFICIAL LANGUAGE हो। दोस्तों आप इसे रिवाइंड करके फिर सुनिएगा, आप इसे अच्छे से समझ पाएंगे। और उम्मीद है दोस्तों कि मैं यहाँ पे आपको अंतर क्या है मैं समझा पाया हूँ। और उसके अलावा आगे आने वाली वीडियो में मैं राजभाषा अधिनियम के बारे में बात करूँगा, जिसमें मैं अनुच्छेद भारतीय संविधान का 343 से 351 के बीच में बात करूँगा। और ये भी बात करूँगा कि जब डिबेट हो रहा था राजभाषा किसे चुना जाए OFFICIAL LANGUAGE, तो उस टाइम पे किस तरह से हिंदी को शिफ्ट किया गया था पंद्रह साल के लिए, लेकिन बाद में प्रॉब्लम्स होती गई और ये एक्सटेंड होता गया। तो थैंक्स लॉट गाइज, आप हमारे साथ बने रहिएगा। Thank you so much.